Hello and welcome friends, Tally Prime सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो है टैली प्राइम की। आइए देखते हैं कि टैली प्राइम में पहले सेल्स में एंट्री करी जाए या purchase में, क्योंकि कंफ्यूजन हमेशा रहती है कि पहले एंट्री कहाँ करी जाए। डायरेक्ट सेल्स में एंट्री करना चाहिए, कहीं कहीं सेल्स में भी एंट्री हो जाती है तो क्यों होती है, और purchase में किया जाए तो क्यों आखिरकार purchase में एंट्री पास करी जाए, इसी के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो अब यहाँ से हम आ जाते हैं और ये कंपनी हमारे पास है और हम एक नई कंपनी बनाएंगे ताकि हमें ये भी पता चले कि सेल्स और purchase में फिर डिफरेंस क्या है। तो यहाँ से F3 करके न्यू कंपनी पे जाकर के फिर क्रिएट कंपनी पे जाकर के और एंटर करेंगे। जैसे ही एंटर करते हैं तो आप देखेंगे कि एक फॉर्म आपके सामने खुल जाएगा। ये आपका फॉर्म है और यहाँ पर इसे मैं कोई नाम दे देता हूँ, सूरज प्राइवेट लिमिटेड, ठीक है, pvt.ltd कर देते हैं। तो ये कंपनी का नाम हो गया, ठीक है। और यहाँ पर आपका स्टेट आएगा, तो कई बार बच्चे स्टेट छोड़ देते हैं तो स्टेट को चूज करिएगा जरूर, ये याद रखिएगा। फिर यहाँ पर आता है आपका पिन कोड, ठीक है, पिन कोड हो गया, एंटर करके नीचे आएंगे और इसको एक्सेप्ट करा लेंगे, ठीक है, ये एक्सेप्ट हो गया हमारा। बाकी का काम है जीएसटी चालू करने का। तो यहाँ पर जो है जीएसटी मैं नहीं चालू कर रहा हूं, मैं सीधे कंट्रोल ए करके एक्सेप्ट करा रहा हूं इसे, ठीक है, जिसमें मैंने जीएसटी नहीं चालू किया है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अब purchase ही क्यों जरूरी है, सेल्स क्यों नहीं? पहले सेल्स करेंगे तो क्या होगा, देखिए अब ये कंपनी हमारी है, अब हम सीधा, अब जैसे मन में यही बात आती है कि सीधा सेल्स ही क्यों नहीं, तो चलिए सेल्स वाउचर के लिए F8 press कर लेते हैं और F8 press करके सीधा चले चलते हैं सेल्स वाउचर में, ये आ गए। अब यहाँ पर आएगा रेफरेंस नंबर, तो जो भी रेफरेंस नंबर आपके बिल पे दिया गया हो वो देख लीजिएगा। और यहाँ देखिए डेट आ रहा है 31 मार्च आ रहा है, तो हम इसको चेंज कर लेंगे यहाँ से जाकर के F2 press करके और यहाँ पे 1/4/2023-24 जो भी है वो कर लेंगे। तो यहाँ पर पहले तो हमको देखना होगा कि करंट डेट क्या चल रही है, तो 31 मार्च है, तो यहाँ पे F2 करके 1/7/2023 करते हैं, देखते हैं क्या होता है। यहाँ पे ये डेट एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, तो इसको मैं क्या करता हूँ, पहले फाइनेंशियल ईयर चेक करते हैं हम Alt F2 करके। यहाँ पे देखिए 1/4/2023 से 31/3/2024 तक का फाइनेंशियल ईयर है, लेकिन यहाँ पर डेट जो चल रही है वो चल रही है 31 मार्च 2024। तो यहाँ पर बाहर आकर के एक बार कंपनी की स्टेटस फिर से हमें चेक करनी होगी। तो यहाँ पे आइए F3 करिए और यहाँ पे अल्टर कंपनी कर लीजिए। तो जैसे ही आते हैं तो ये चीज हमने मिस कर दिया। यहाँ पे 1 अप्रैल 2024 से हमारा काम शुरू हुआ है और 1 अप्रैल 2024 से हमारा फाइनेंशियल ईयर भी शुरू हुआ है, तो हम 2023 तो रख ही नहीं सकते, ये तो भूल ही जाइए, ठीक है। तो यहाँ बी बटन प्रेस करके 1/4/2023 ही 24 ही रखना होगा आपको। तो यहाँ पे कर देते हैं 1/4/2024। अब ये करेंगे तो ये एक्सेप्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर 31 मार्च दिखा रहा है, तो F2 करते हैं एक बार फिर से, 1/4/2024 ये हो गया।
तो पहले तो हमको पीरियड चेंज करना होगा, ठीक है। ऐसी स्थिति में हमें क्या करना है, पहले पीरियड चेंज करना है। तो यहाँ से बाहर आके अल्ट F2 करिए और अल्ट F2 करके 1/4/2024 से लेकर 31/3/2025 करिए, तो ये फाइनेंशियल ईयर हमारा चेंज हो जाएगा। अब जबकि हमने फाइनेंशियल ईयर सही कर लिया है, और अगर ये ध्यान दीजिएगा, अगर हमने डायरेक्टली purchase में एंट्री ना पास करके सेल्स में एंट्री पास करी तो क्या दिक्कत हो सकती है उसको देखिए। यहाँ पर एक लेजर लगाना होगा डेटर पार्टी का हमको, यहाँ पे क्रेडिटर नहीं बल्कि डेटर पार्टी का। तो अल्ट C करके एक और लेजर बनाते हैं, गौरव GAURAV D D कर देते हैं यहाँ। तो ये डेटर पार्टी है, तो यहाँ पे देखिए नेम ऑलरेडी एग्जिस्ट बता रहा है, तो हम क्या करते हैं ये लगा लेते हैं यहाँ पर, ये गौरव डेटर हो गया। अब एंटर करके आएंगे नीचे, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और यहाँ पर आते हैं, यहाँ पे आएगा सेल्स का लेजर, ठीक है। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे क्या आएगा, सेल्स का ही लेजर आएगा, ये चीज ध्यान रहे, ठीक है। अब जैसे ही सेल्स का लेजर आता है तो हमारे पास एक स्टॉक आइटम कीबोर्ड यहाँ पे हमने बनाया है, इसको ले लेते हैं, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे 5 ही लेते हैं क्वांटिटी, तो जैसे लेते हैं 5 क्वांटिटी तो आप देखेंगे -9 आ रहा है, यानी बाकी तो पहले जो है 4 पहले से ही इसमें है और 5 हमने और ले लिया, तो कितने हो जाएंगे, माइनस में चला जाएगा आपका स्टॉक। और ये टैली में बहुत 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 बड़ी गलती है, ये चीज ध्यान रखिएगा। अगर आपने ये गलती करी तो फिर जो है टैली में आपको बहुत बड़ी दिक्कत हो सकती है आगे आने वाले समय में। जब आप ऐसे ही एंट्री पास करते चले जाएंगे तो आपका पूरा टैली जो है, जो सॉफ्टवेयर है, आप उसमें बहुत बड़ी गलती कर बैठेंगे और उसको सुधारना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, थोड़ा दिक्कत होती है सुधारने में। तो ये चीज़ आपको नहीं करनी है, ये गलती आपको नहीं करनी है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो पहले क्या करना है, पहले purchase करना है, तब आपको सेल्स करना है। इसी कारण से ऐसा मैं बता रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए purchase को कैसे करना है। अब एंट्री करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पे सप्लायर द्वारा दिया गया इनवॉइस नंबर आया, यहाँ पर वो डेट आएगी जिस डेट पे हो रही है परचेजिंग, और यहाँ पर क्या करना है, हमें क्रेडिटर पार्टी का लेजर लगाना है। एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और यहाँ पर आएगा purchase अकाउंट, ठीक है। और यहाँ पर वही कीबोर्ड हम ले लेते हैं। अब यहाँ पे हम purchase कर रहे हैं, हमारे पास स्टॉक की एंट्री हो रही है, एक की खरीद रेट 120 रुपए है और यहाँ पर ये हमने दे दिया। अब ये एक्सेप्ट हो जाएगा, ठीक है। ये आपका ईवे बिल है, आप चाहे तो ईवे बिल को भी यस कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल इसको स्किप करता हूं और इसको एक्सेप्ट कराता हूं। तो ये जब purchase हो जाएगा तब आप सेल कर पाएंगे। तो देखा नेगेटिव स्टॉक आ जाएगा, अगर आप डायरेक्टली सेल करते हैं तो नेगेटिव स्टॉक आ रहा था, देखा आपने। तो ये आपको दिक्कत अब नहीं आएगी। अगर अब आप सेल करने जाएंगे, जैसे मान लीजिए यहाँ पे आए और यहाँ पर कोई भी पार्टी का नाम यहाँ पे हम ले लेते हैं, जैसे गौरव था, गौरव GAURAV, गौरव डी कर देते हैं यहाँ पे, ये हो गया। और ये आएगा सन्ड्री डेटर के ग्रुप में, ये देखिए ये हो गया। एंटर करेंगे, एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और एंटर करके इसको एक्सेप्ट कराएंगे, फिर एंटर एंटर करके इसको भी एक्सेप्ट करा लेते हैं इस तरीके से। और यहाँ पर आकर के, और यहाँ पर अब देखिए, अब कीबोर्ड लेते हैं हम, तो हमारे पास तो स्टॉक आइटम मौजूद है कीबोर्ड का। अब यहाँ पर अगर हम सेल करते हैं, जैसे 200 का ही सेल कर लेते हैं, तो यहाँ पर आपको दिक्कत नहीं होगी। अब देखिए ये एक्सेप्ट हो जाएगा, यहाँ पर देखिए ये एक्सेप्ट हो गया। तो ये दिक्कत अगर आपको आ रही है तो इसका मतलब कि आपने purchase और सेल्स में गड़बड़ी की है, आपने purchase नहीं किया है और डायरेक्टली सेल कर रहे हैं। ठीक इसी तरीके से कभी कभी क्या दिक्कत होती है कि आप जो है यहाँ पर we button press करके आ जाते हैं सेल्स वाउचर में, ठीक है, और आपने एक स्टॉक आइटम तो बना लिया है, अब दूसरा स्टॉक आइटम सीधा सेल्स वाउचर में बनाते हैं, यानी कि वही गलती फिर करते हैं। ये आए, यहाँ पर आए और यहाँ पर डेटर पार्टी का लेजर आएगा, तो जो भी डेटर पार्टी का लेजर है उसको लगाया, यहाँ पे एंटर किया, एंटर किया, एंटर करते हुए यहाँ पे आए और यहाँ पे आते हैं तो ये सेल्स का लेजर आ जाता है। अब जैसे ही सेल्स का लेजर आता है तो अब सीधा अल्ट सी कर देते हैं यहाँ पर, जबकि सेल्स वाउचर में ये याद रखिएगा मेरी बात कि कभी भी, कभी भी सेल्स वाउचर में स्टॉक आइटम नहीं बनता है, ठीक है। स्टॉक आइटम आपको purchase में ही बना लेना है, यानी purchase करते समय ही सारा स्टॉक आइटम का एडजस्टमेंट हो जाना है, आपको सेल्स में कोई भी स्टॉक आइटम नहीं बनाना है। ये चीज बहुत ध्यान से समझ लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैं कर देता हूँ माउस, MOUSE, तो ये माउस कर दिया। अब यहाँ पे माउस आ गया है, देखिए यहाँ पर। अब इसके बाद एंटर करिए, एंटर करिए और एंटर करके यहाँ पे आइए, और जैसे ही एंटर करके यहाँ पे आते हैं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको NOS मिल जाता है, क्योंकि हमने पहले से बना रखा है तो ये NOS आ जाता है। बाकी बैचेस की डिटेल चाहे तो दे सकते हैं, लेकिन फिलहाल ये वीडियो बैचेस की डिटेल के लिए नहीं है, तो ये आ गए। अब यहाँ पर जैसे ही आते हैं तो यहाँ पे हम स्टॉक आइटम बनाना शुरू करते हैं और यहाँ पर भी आएगा नेगेटिव स्टॉक। तो ये देखिए यहाँ पर आते ही क्या आ रहा है, 50 स्टॉक नेगेटिव, यानी जो भी आप यहाँ पे देंगे ना सेल्स में आपको ना तो स्टॉक आइटम बनाना है ना तो डायरेक्टली कोई एंट्री करनी है, पहले purchase में आप फिटिंग कर लीजिए तब जाकर के आपको सेल्स में एंट्री करनी है, ठीक है ना।